हम ये लड़ाई के हिस्सेदार हैं, क्योंकि जो मुद्दा सामने आया है ये मुद्दा सिर्फ सामाजिक रूप से हमारे समाज के अंदर जो पीड़ा के शिकार है, सामाजिक पीड़ा के, सामाजिक सौतेलापन के शिकार है, उनके ऊपर जो हमला हो रहा है वो हमला कोई अलग हमला नहीं है। जैसे किरण जी बोल रही थी कि संविधान के जो सोच है, जो संविधान हमारी देश की आजादी के लड़ाई के एक फसल है, उनके ऊपर हमला चलाया जा रहा है उन्हीं लोगों की ओर से जो लोगों का देश की आजादी के लड़ाई से कोई लेना देना नहीं था। तो वो इस तरह से हमला कर सकते हैं और कर रहे हैं। तो इसीलिए ये सिर्फ शिक्षकों का लड़ाई नहीं है, ये सिर्फ दलित वंचितों का लड़ाई नहीं है, एक हिसाब से ये देश की लोकतंत्र के लड़ाई के हिस्सा है। और इसीलिए हमें पूरा यकीन है कि ये लड़ाई हम जीतेंगे। और हम ये कहना चाहते हैं, ये सरकार कितना धोखेबाजी कर रहा है। सरकार ने वादा किया था कि ये ऑर्डिनेंस लाएंगे और एक साल जो हुआ है, जो एक हिसाब से आंख मिचोली खेल रहे हैं, जब लग रहा है कि दबाव ज्यादा है वो बोल देते हैं ऑर्डिनेंस लाएंगे और फिर हट जाते हैं। आपको ये बताना चाहूंगा कि पिछले गुरुवार अट्ठाईस फरवरी सरकार ने ऑर्डिनेंस लाया है। क्या ऑर्डिनेंस लाया है कि आधार के सवाल पे, आधार के जो जानकारियां है वो प्राइवेट कंपनी इस्तेमाल करे, जो प्रावधान था आधार के अंदर, सुप्रीम कोर्ट ने उसको रोक दिया था और उसी समय से ये कॉरपोरेट और सरकार के अंदर जो मिली भगत था, उन्होंने साजिश रच रहे थे कि ऑर्डिनेंस ला के सुप्रीम कोर्ट का जो ऑर्डर है इसको वो नाकाम करेंगे। और पिछले गुरुवार को वो ऐसा ऑर्डिनेंस लाया है जो चीज संसद के समक्ष लाने के बावजूद भी वो राज्यसभा से पास नहीं करा पाए थे, वही बात वो अभी ऑर्डिनेंस के अंदर शामिल करते हुए पास कराया है और राष्ट्रपति जी से हस्ताक्षर करा लिया। तो बात ऐसा नहीं है ऑर्डिनेंस नहीं की जा सकती है। सवाल ये है उनके मन में स्पष्ट समझ है वो किनके पक्ष में खड़ा होंगे और किनका मुखालफत करेंगे। इसीलिए वो दलित, ओबीसी, जनजाति के लोग, दूसरे लोगों को जो सामाजिक सौतेलापन के शिकार है उनके साथ खड़ा नहीं होंगे, वो कॉर्पोरेट के साथ खड़ा होंगे, यह बात स्पष्ट हो गया। तो इसीलिए ये जो आपका लड़ाई है, बहुत बहुत आपको मुबारकबाद है और हमें लड़ाई आने वाले दिनों में भी लड़ना होगा। ऐसे ताकतों को अगर हम शिकस्त नहीं दे पाएंगे तो अगला दिन हमारे लिए ये मुल्क में अंधेरा छाया हुआ होगा और ये लड़ाई में हम सब एक साथ मिलेंगे, लड़ेंगे। इस वादा के साथ मैं अपना बात खत्म कर रहा हूँ। जय भीम, इंकलाब जिंदाबाद।